Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 12.1 से क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे। Distance travelled by Hamid and Akhtar in an hour are 9 kilometre and 12 kilometre. एक लड़का हामिद है और एक अख्तर है, वो एक घंटे के अंदर कितना चलते हैं वो यहाँ पे दिया हुआ है। हामिद को पहले लिखा हुआ है तो जो पहला नंबर है वो हामिद के लिए, यानी हामिद एक घंटे में 9 किलोमीटर चलता है। फिर अख्तर एक घंटे के अंदर 12 किलोमीटर चलता है। इट मीन्स ये उनकी स्पीड है कि हामिद तो चलता है एक घंटे में 9 किलोमीटर और अख्तर चलता है एक घंटे में 12 kilometre. Find the ratio of speed of Hamid to the speed of Akhtar. अब आपको ratio निकालनी है, इनकी जो स्पीड है उसकी ratio निकालनी है। और ratio किस तरह से निकालनी है? Speed of Hamid to the speed of Akhtar, यानी हामिद की स्पीड को आपको ऊपर लेना है और स्पीड ऑफ अख्तर को आपको नीचे लेना है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो ratio में ध्यान देने की होती है। जो पहले लिखा है उसे ऊपर लिखेंगे, जो बाद में लिखा है उसे नीचे लिखेंगे। तो यहां पे हम लिखेंगे speed of Hamid to speed of Akhtar. अब जो स्पीड होती है वो दो यूनिट में होती है, उसमें डिस्टेंस तो होता ही है और पर के आगे यहाँ पे टाइम भी जरूर होता है। जैसे 9 किलोमीटर पर आवर, पर का मतलब है एक घंटा। तो यहाँ जो स्पीड है हामिद की वो है 9 किलोमीटर पर आवर और स्पीड ऑफ अख्तर है 12 किलोमीटर पर आवर, तो 12 किलोमीटर पर आवर। ratio के अंदर आपकी यूनिट्स का सेम होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे यूनिट बिल्कुल सेम है, kilometre per hour, kilometre per hour, तो पहले तो यूनिट से यूनिट ही खत्म हो जाएगी। अब नंबर बचा है नाइन अपॉन ट्वेल्व। नाइन और ट्वेल्व को हम सिंपलेस्ट फॉर्म में करेंगे, वहीं से हमें ratio पता चलेगी। तो मैं देखता हूं कि 9 और 12 ये दोनों 3 के टेबल में आते हैं, इट मीन्स दोनों 3 से डिवाइड हो जाएंगे पूरा पूरा। तो मैं 3 से ही इनको डिवाइड कर देता हूं। 9 को 3 से डिवाइड करेंगे तो 3 आ जाएगा, क्योंकि 3 थ्री ज़ार नाइन होता है। और 12 को जब 3 से डिवाइड करेंगे तो 3 फोर ज़ार ट्वेल्व होता है, यहाँ पे 4 आ जाएगा। अब 3 और 4 किसी सेम टेबल में नहीं आते हैं आगे, इट मीन्स यहाँ आके ये रुक जाएंगे, यही इनकी सिंपलेस्ट फॉर्म है। तो जो सिंपलेस्ट फॉर्म होती है उसी से हमें ratio पता चलती है। तो जो ऊपर लिखा हुआ है उसे हम पहले लिखते हैं, ये दो दो डॉट होते हैं ये ratio का निशान होता है, और नीचे वाले नंबर को इसके आगे लिखते हैं। It means three is to four ये ratio है हामिद और अख्तर की स्पीड का। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।